Hello everyone, welcome again to our YouTube channel NK MATHS. आज की इस वीडियो में दोस्तों मैं उन सभी Synonyms को कवर करने वाला हूं जो सिलेक्शन पोस्ट फेज 11 के पेपर में पूछे गए, चाहे वो टेंथ लेवल का पेपर हो, ट्वेल्थ का या ग्रेजुएट लेवल का। फेज 11 में जितने भी पेपर हुए हैं उन सभी में जितने Synonyms पूछे गए हैं सबको मैं इस वीडियो में कवर करने वाला हूं। इससे पहले मैं बता दूं आपको कि सिलेक्शन पोस्ट फेज 11 में जितने वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन पूछे गए थे उनको मैंने पहले से ही अपलोड कर रखा है यूट्यूब पर। उनकी वीडियो अगर नहीं देखा है तो ज़रूर से देखिए, क्योंकि लगभग लगभग मैं एक क्वेश्चन में दो तीन चीज़ें और ऐड करता हूं जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। जैसे यहाँ पर भी देखेंगे इस वीडियो में भी कि हर एक क्वेश्चन में आपको लगभग लगभग दो से पाँच क्वेश्चन की नॉलेज होगी एक क्वेश्चन को देख की वीडियो देखने के बाद, ठीक है। तो I hope आप वीडियो को देखोगे और इसमें जितने भी चीज़ें मैं बताऊंगा आप उसे नोट डाउन करोगे, नोटबुक लेके ज़रूर बैठना और नोट डाउन करके उनकी रिवीजन करो, क्योंकि बहुत सारे ऐसे वर्ड्स हैं जो रिपीट होते हैं और रिपीट हो रहे हैं और आगे भी रिपीट हो, रिपीट होते रहेंगे, ठीक है। एग्जाम डेट्स अगर आप बात करो तो जून 2023 में सिलेक्शन पोस्ट फेज 11 का पेपर हुआ है और एसएससी की तरफ से मान लो ये लेटेस्ट पेपर है, ठीक है। और इसके जो vocabs हैं वो डेफिनेटली आपको रिवाइज कर लेने चाहिए, क्योंकि आगे अभी सीएचएसएल और एमटीएस का पेपर आने वाला है। जो सीजीएल टीयर 1 का पेपर है वो तो जा चुका है, लेकिन एमटीएस और सीएचएसएल वाले लोग जरूर से वीडियो देख के जाएं और इनमें जो भी मैं बता रहा हूं उनको नोट करके और रिवीजन करके जाएं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और I hope कि आप ओ डब्ल्यू एस यानी कि वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन वाले भी वीडियो जरूर देख लोगे। नेक्स्ट वीडियो जो आएगी वो एंटोनिम की आएगी और किसी और भी ऐसे पेपर में इंग्लिश की सोल्यूशन आप चाहते हो, vocab किया, जिस तरीके से भी आप मुझे ज़रूर से कमेंट करके सजेस्ट कर सकते हो, ठीक है। अगर आपने Instagram पे मुझे नहीं फॉलो किया है तो NK MATHS आईडी को सर्च करके फॉलो कर सकते हैं। और अगर हमारे यूट्यूब चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया अभी तक तो फिर क्या ही किया। अगर आप यूट्यूब पर हैं और पढ़ाई करते हैं, तैयारी करते हैं तो डेफिनेटली आपको हमारा YouTube channel NK MATHS subscribe कर लेना चाहिए ऐसे और भी वीडियो देखने के लिए। स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। पीडीएफ चाहिए तो आपको NK MATHS Telegram group join कर लेना है। स्टार्ट करते हैं एक सुंदर दर्शन से। क्वेश्चन है, देखो ऐसे लिख के आता है, अगर किसी को नहीं पता है तो कभी-कभी सिनोनिम लिखता है या फिर सेम मीनिंग भी लिखता है या फिर बेस्ट एक्सप्रेस ऐसे लिख के आता है, ठीक है, जिससे आपको ये समझ आएगा कि अच्छा सिनोनिम ही पूछा जा रहा है। सिनोनिम का मतलब हुआ समानार्थी शब्द, यानी कि सेम मीनिंग वाला। सिनोनिम का मतलब सेम मीनिंग वाला। तो यहाँ पर जैसे अब देखो अभी एसएससी ने एक अपना एक नया नियम ला दिया है या इस तरीके से ट्रेंड ला दिया है कि एक सेंटेंस में वो सिनोनिम या फिर एंटोनिम पूछता है, ठीक है। लेकिन आपको ज़रूरत नहीं है कि पूरा सेंटेंस पढ़ें, आप केवल इस पार्टिकुलर वर्ड को भी जो यहाँ पे हाईलाइट करता है या फिर अंडरलाइन करता है इसको भी देख के आप डायरेक्ट अगर आपको इसके बारे में जानकारी है तो आप 99% सही आंसर मार्क कर पाओगे, ठीक है। लेकिन अगर आप समय नहीं बचाना चाहते हैं या फिर मान लो ऐसा है कि आपको केवल ये वर्ड पढ़ के नहीं बात समझ आए तो आप पूरा सेंटेंस पढ़ लो। जैसे यहाँ पर अगर मैं पूरा सेंटेंस पढ़ूं तो लिखा है the hapless incident was a result of sheer negligence by the अथॉरिटीज, जिसका मुझे उतना फायदा नहीं है क्योंकि मैं बस यही पढ़ के बता देता हूं आपको। जैसे मान लो हैपलेस का मीनिंग क्या है, हैप का मतलब होता है लक। अगर रूट वर्ड में मैं बात करूं, मैं ज़्यादा रूट वर्ड पे ही भरोसा करता हूं, तो हैप का मतलब होता है लक और लेस तो आपको एडजेक्टिव को दिखाता है, या फिर लेस मतलब नहीं होना, ये आप समझ लो लक नहीं होना, जिसका भाग्य खराब हो आप हैपलेस को बोल सकते हो नॉट लकी, ठीक है, यानी कि जो लकी नहीं हो पर्सन, दुर्भाग्य आप बोल सकते हो, हैपलेस यानी दुर्भाग्यपूर्ण, ठीक है, दुर्भाग्य। और जो सिनोनिम यहाँ पर आपको ऑप्शंस में दिए गए हैं, ग्रेटफुल, देखो ग्रेट तो अच्छी बातें हैं तो ये होगा नहीं, जॉयफुल यानी कि खुशी देने वाली चीज़ है या आनंददायक चीज़ है तो ये होगा नहीं, इल फेटेड और ट्रायम्फेंट, इल फेटेड की मैं बात करूं तो देखो फेट भी होता है, फॉर्चून आपका fate, fortune means luck, fate का मतलब होता है लक और इल मतलब खराब, तो खराब भाग्य होना, भाग्य जो है वो खराब होना, उसको हम बोलते हैं इल फेटेड। और इससे पहले ये ध्यान रखना कि इल फेटेड जो वर्ड है ये सी एच एस एल 2021 में भी आ चुका है, ठीक है, ऐसा नहीं है कि ये नया वर्ड है, ये सी एच एस एल 2021 का है। और देखो फिर 22 का जो एक्चुअली में ये जो सिलेक्शन पोस्ट वाला पेपर है तो 22 का ही है, तो 22 में फिर से रिपीट हो गया ये। तो डेफिनेटली आपको जो पुराने वर्ड्स हैं एसएससी ने जो पहले पूछ रखे हैं या फिर टीसीएस जो भी पेपर लेती है, जैसे आईसीआर हो गया, जो भी टीसीएस पेपर करवा रही है उसके vocabs आपको पढ़ लेने चाहिए। तो हैपलेस का जो मीनिंग था वो था नॉट लकी या फिर अनलकी, और उसका जो सिनोनिम होगा इल फेटेड होगा, अनलकी भी आप कह सकते हो, रेस्ड कह सकते हो, W R E T C H E D, wretched, इसका मतलब भी होता है अनलक्की, ठीक है। बाकी मैंने ये एक तस्वीर आपको देखने के लिए नहीं लगा रखी, आप इससे भी बात समझ सकते हो। किस्मत खराब मैं इतना ही बोलूंगा, बाकी तो आप पढ़ ही सकते हो। अच्छा, एक और वर्ड आपको दिया गया है ट्रायम्फेंट। ट्रायम्फेंट भी बहुत रिपीटेड वर्ड है एसएससी के दुनिया में, और हालांकि भले ही ये डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं हो, लेकिन एज चूंकि ये ऑप्शन में लिखा है तो आपको पता होना चाहिए। ट्रायम्फेंट में देखो ट्रायम्फ का मतलब होता है, ट्रायम्फ का मतलब सक्सेस या फिर विक्ट्री, ठीक है। तो ट्रायम्फेंट होता है जब आप आ, कभी कोई आपको सक्सेस मिलता है या विक्ट्री मिलता है, जीत मिलती है या फिर सफलता मिलती है, तो उसके बाद जो खुशी मिलती है उसको ट्रायम्फेंट मिलते हैं बोलते हैं, ठीक है। यानी कि सफलता के बाद मिलने वाली खुशी वो होगा ट्रायम्फेंट, ठीक है। ट्रायम्फेंट का आप चाहो तो सिनोनिम लिख सकते हो, विक्टोरियस हो जाएगा, विक्ट्री से बना विक्टोरियस, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अब। विक्टोरियस मैंने क्यों बताया ये भी ध्यान रखना, विक्टोरियस सीजीएल टीयर 1 2021 में आ चुका है आपका वर्ड। ये जो मैं बता रहा हूँ ट्रायम्फेंट का सिनोनिम जो विक्टोरियस मैंने बताया, विक्टोरियस, ठीक है, विक्टोरियस यानी कि विजय या फिर विजयी। देखो विक्टोरियस जो वर्ड है ये इससे पहले सीजीएल 2021 के टीयर 1 में आ चुका है, तो आपको याद रखना चाहिए, ठीक है। और ये भी ध्यान देना चाहिए कि जितने भी ऑप्शंस में वर्ड लिखे रहते हैं इसमें से ज्यादातर वर्ड एसएससी के फेवरेट होते हैं और रिपीटेटिव होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास, there were Plethora of options available to the applicant, यानी कि एप्लीकेंट के पास किस टाइप से ऑप्शंस अवेलेबल हैं ये आपको बताना है। प्लेथोरा आपको अंडरलाइंड है, प्लेथोरा का मतलब बताना है एक्सेस, रिसेस, डिस्ट्रक्टिव या फिर इनसफिशियंट। पहले तो मैं प्लेथोरा की बात करूं अगर, तो जो वर्ड है आपका प्लेथोरा, इसमें जो प्ले है ये भी रूट वर्ड है, पी एल ई, इसका मतलब होता है फुल, यानी कि पूरा बिल्कुल, या फिर आप फिल भी कह सकते हैं, फिल पूरा भरा होना होना या फिर एक्सेस होना, यानी कि जितना चाहिए उससे अधिक होना, ठीक है। प्लेथोरा का मतलब क्या है? अधिकता। हिंदी में अगर मैं लिखूं अधिकता, अधिकता, ठीक है, अधिकता को और हम क्या बोलते हैं, यहाँ पर जो सिनोनिम है वो तो एक्सेस हो जाएगा, एक्सेस यानी कि अधिक होना, किसी भी चीज का एक्सेस। देखो एक एक्सेस होता है ए से, जो एक्सेस होता है इसका मतलब होता है वहां तक पहुंच होना, एक्सेस करना, जैसे कंप्यूटर एक्सेस करना, उसका पासवर्ड एक्सेस करना, यानी कि उस वहां तक पहुंचना, उसको यूज कर लेना या फिर उसको ब्रेक कर लेना, उसको एक्सेस बोलते हैं हम। लेकिन ये जो एक्सेस है ई वाला, इसका मतलब होता है कि अधिकता, प्रचुरता, जिसको आप बोल सकते हो प्रचुर, ठीक है। और अगर अलग Synonyms की मैं बात करूं इसकी, तो वो हो सकता है आपका एबंडेंस, पहले आया हुआ वर्ड है एबंडेंस, यानी कि मतलब होता है प्रचुर, एम्पल बहुत अधिक होना, आवश्यकता से अधिक होना। एक्सेस तो खुद आपका सीडीएस के पेपर में आ चुका है, जो यहाँ पर दिया गया है एक्सेस, ये खुद सीडीएस और एनडीए में पहले आ चुका है। इवन ये सीएचएसएल 2019 या 20 में भी आया था, मुझे जहां तक याद है, ठीक है। तो ये मैं नहीं बताऊंगा कहाँ आया था कहाँ नहीं, उसकी जरूरत नहीं है। ये ध्यान रख लो कि जो रिपीटेटिव वर्ड्स हैं वो जरूर मैं आपको साथ साथ बताते चलूंगा, जैसे एबंडेंस और एम्पल मैंने बता दिया, ये रिपीटेटिव वर्ड हैं। अगर आप प्लेथोरा या फिर एक्सेस के एंटोनिम की बात करो, यानी कि इसके उल्टा वर्ड की बात करो, तो वो होगा आपका कमी। कमी को दिखाता है dearth, D E A R T H, dearth यानी कि कमी, ठीक है। बैंकिंग का वर्ड है डर्थ, बहुत पहले बैंकिंग में आता था। स्कारसिटी भी आपने पढ़ा होगा, S C A R C I T Y, scarcity का मतलब भी होता है कमी। आगे बढ़ें, अगर ऑप्शंस में अगर आपको कुछ जानना हो, जैसे इनसफिशियंट, तो आपको पता होगा सफिशियंट यानी पर्याप्त, इनसफिशियंट अपर्याप्त यानी कि आवश्यकता से कम, डिस्ट्रक्टिव विनाशकारी, रिसेस, रिसेस क्या होता है? रिसेस का मतलब होता है शॉर्ट में, या फिर रिसेस एक वैसे आपने सुना होगा जब संसद की बैठकें होती हैं तो बीच में जो छोटा सा ब्रेक लिया जाता है, या फिर कभी मान लो आप कोई मीटिंग कर रहे हैं, सभा कर रहे हैं और बीच में अगर छोटा सा ब्रेक लेना हो तो उसको हम रिसेस बोलते हैं, शॉर्ट ब्रेक आप कह सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास, डायरेक्ट हम आते हैं वर्ड पे, नादिर, ठीक है। नादिर का मतलब क्या होता है दोस्तों? देखो दो चीजें, जैसे मैं यहाँ पे डायग्राम एक फिगर लेके रखा हूँ, इसमें देखो कि कोई भी फिगर है या कोई भी चीज है, उसमें जो सबसे टॉप पार्ट होता है या टॉप पॉइंट, जैसे ये हुआ इसका टॉप पॉइंट और ये हुआ इसका सबसे निचला हिस्सा जिसको हम लोवेस्ट पॉइंट बोलेंगे, ठीक है। तो जो लोवेस्ट पॉइंट होता है इसी को हम बोलते हैं नादिर, ठीक है। नादिर बोलते हैं किसको? लोवेस्ट पॉइंट को, ठीक है। और जो टॉप होता है इसका अपोजिट आप बात करो तो उसको बोलते हैं जेनिथ। स्पेशली ये जियोग्राफी के वर्ड्स हैं नादिर और जेनिथ। जेनिथ को आप पीक भी बोल सकते हो, ठीक है। नादिर को आप लोवेस्ट पॉइंट बोल सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर जो सिनोनिम आपका सही आंसर है वो लोवेस्ट पॉइंट। हाईएस्ट पॉइंट तो एक्चुअली में जेनिथ ही हो गया। इक्विटोरियल होता है बीच वाला इक्विटोरियल, जैसे आपने भूमध्य रेखा पढ़ा होगा इक्विटोरियल लाइन, ठीक है। और ये तो बीच वाला हो गया। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है इंस्टेंट। इंस्टेंट का मतलब क्या होता है? इंस्टेंट का मतलब होता है बिल्कुल उसी वक्त, तुरंत। हिंदी में अगर मैं बताऊं आपको तुरंत, ठीक है। इमीडिएट, ग्रेजुअल, एंटिसिपेटेड या फिर प्रिसाइज। तो इमीडिएट इसका सही आंसर होगा। इंस्टेंट का जो सिनोनिम है वो इमीडिएट यानी कि तुरंत, उसी टाइम। जैसे आपने फिजिक्स में एक वर्ड सुना होगा इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी या फिर स्पीड, ठीक है। तो इंस्टेंटेनियस का मतलब होता है क्षणिक वेग, क्षण, उस क्षण के लिए, यानी कि उस बिल्कुल टाइम के लिए। जैसे ये मैंने एक इंस्टेंट पॉट ले रखा है फिगर में, इसका नाम है इंस्टेंट पॉट। कुछ भी काम इंस्टेंट करता है, इंस्टेंट आप इससे किसी चीज़ को गर्म कर सकते हो, रोस्ट कर सकते हो, तो ये इंस्टेंट पॉट है, ठीक है। यानी कि जो काम करेगा ये इंस्टेंटली करेगा, यानी कि बिल्कुल इमीडिएटली करेगा। तो इंस्टेंट का मतलब होता है तुरंत। ग्रेजुअल का मतलब होता है स्टेप बाय स्टेप, धीरे धीरे, ठीक है। एंटिसिपेटेड और प्रिसाइज, देखिए पहले एंटिसिपेटेड की मैं बात करता हूँ। एंटिसिपेटेड क्या होता है? एंटिसिपेटेड का मतलब प्रत्याशित। प्रत्याशित का मतलब जो पहले से हमने सोच रखा हो या फिर पहले ही अनुमान लगाना, जिसको हम एक्सपेक्टेड भी बोलते हैं। एक्सपेक्टेड कट ऑफ आप सर्च करते होंगे यूट्यूब पर, एक्सपेक्टेड कट ऑफ यानी कि क्या कट ऑफ हो सकती है, तो ये पहले हम एक्सपेक्ट करते हैं, तो पहले से हम जो सोचते हैं वो होता है आपका एंटिसिपेटेड। प्रिडिक्टेड आप बोल सकते हो, प्रिडिक्ट करना भी वही बात है, ठीक है। प्रिडिक्ट का मतलब भी वही हुआ आपका एंटिसिपेटेड। प्रिसाइज क्या होता है? प्रिसाइज का मतलब होता है बिल्कुल एक्यूरेट या फिर सटीक, ठीक है, जितनी आवश्यकता है उतना। नेक्स्ट मैं आपको बताता है, बताना है अपडेटेड। अपडेटेड का सिनोनिम। अपडेटेड क्या होता है? बिल्कुल अद्यतन यानी कि नया, अद्यतन, ये शुद्ध हिंदी हो गया अपडेटेड का। अपडेटेड का मतलब बिल्कुल लेटेस्ट या फिर नया, ये कोई भी बता सकता है, लेटेस्ट होगा। करेक्टेड, ओल्ड, ये सब तो जानते होंगे। अच्छा देखो रिफर्बिश्ड क्या होगा? रिफर्बिश्ड आप रिफर्निश्ड से याद रख सकते हो, ठीक है। रिफर्बिश्ड का मतलब होता है फिर से उसको सजाना, रीडेकोरेट करना, ठीक है, री डेकोरेट करना या फिर रिनोवेट, ठीक है, यानी फिर से उसको पहले जैसा बनाने की कोशिश करना। आगे बढ़ें, अगला है पैरानोइया। इसका मतलब क्या है, देखो पैरानॉर्मल अगर आपने एक्टिविटीज सुना होगा या मूवी में सुना होगा, सीआईडी में देखा होगा या कहीं ना कहीं सुना होगा पैरानॉर्मल एक्टिविटीज, ठीक है, यानी जिन पे जल्दी भरोसा नहीं किया जा सकता। हालांकि पैरानोइया का मतलब होता है एक टाइप की बीमारी, ठीक है, आ, इस बीमारी में डेफिनेटली लोगों को इल्यूजन्स होते हैं, ठीक है, अलग अलग चीज़ें दिखाई पड़ती हैं, लेकिन यहाँ पर जो ऑप्शंस हैं इसके करीब कौन सा ऑप्शन हो सकता है। देखो फेथ तो बिल्कुल अलग हो गया, फेथ यानी कि भरोसा, एश्योरेंस, एश्योर करना हटा दो, बिलीफ ये अलग है। अच्छा एंग्जाइटी है, एंग्जाइटी क्या होता है, एंग्जाइटी भी एक बीमारी है जिसमें सर दर्द होता है, बुखार होता है, तो एंग्जाइटी हम लगा सकते हैं, इसके करीब करीब का मीनिंग है। अगला जो है आपका biosphere reserves are learning places for sustain, sustainable development. Sustainable क्या होता है, सस्टेनेबल का हमें सिनोनिम बताना है। देखो ऐसा डेवलपमेंट, सस्टेनेबल डेवलपमेंट का मतलब क्या है, जो सस्टेन करे। सस्टेन का मतलब जो, अच्छा देखो मान लो मैंने ये कहा जैसे कि चलो मैं अगर एक तरफ से बात करूं कि पेट्रोल का बढ़ना डेवलपमेंट है, मैं बस एग्जाम्पल के लिए बात कर रहा हूं, तो पेट्रोल का दाम बढ़ा और फिर घट गया, तो वो सस्टेनेबल डेवलपमेंट नहीं हुआ। सस्टेनेबल डेवलपमेंट का मतलब हुआ कि कोई चीज़ जब डेवलप हुआ और मान लो इस लेवल तक डेवलप हो गया तो अब फिर से वो नीचे नहीं आया, यानी कि या तो इससे और अधिक वो डेवलप होते चला जाए या फिर एटलीस्ट इतने पे मेंटेन रहे। तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट का मतलब एक ऐसा डेवलपमेंट कि वो होने के बाद फिर से वो पीछे नहीं आए या उसकी वैल्यू कम ना हो, या तो वो उससे और आगे बढ़ता चला जाए यानी कि और डेवलप होता चला जाए या उतने पर बिल्कुल रुका रहे, तो वो सस्टेनेबल डेवलपमेंट होता है, ठीक है। ऑप्शंस है आपके पास मेंटेनेबल, टेम्पोरेरी, अनसुटेबल या फिर ब्रीफ। देखो ब्रीफ हो गया आपका, ब्रीफ में कहना है या ब्रीफ में बोलना है ये तो अलग चीज़ हो गया। अनसुटेबल जो सुटेबल नहीं है, टेम्पोरेरी का मतलब हुआ अस्थाई यानी कि कुछ समय के लिए, तो ये भी नहीं होगा। बचता है ऑप्शन पहला मेंटेनेबल। मेंटेनेबल का मतलब जो एक लेवल पे जाके मेंटेन रहे, ठीक है, वो मेंटेनेबल हो गया। और वही सस्टेनेबल का मतलब भी है कि एक लेवल पे अगर डेवलपमेंट हो तो वहां तक एटलीस्ट वो रुका रहे, उससे नीचे नहीं आए। क्वेश्चन नंबर एट की बात करें तो यहाँ पर डिलीवर्ड का बताना है आपको सिनोनिम। डिलीवर्ड का दो तीन मीनिंग होता है जो आपको पता हो। एक तो डिलीवरी बॉय जो डिलीवर करता है, यानी कि आपके यहाँ तक पहुँचा देना, आपको दे देना, आपको सौंप देना, वो डिलीवर कर दिया। डिलीवर करने का मतलब सुपुर्द कर दिया वो आपको, ठीक है, आपको दे दिया, तो वो हो गया डिलीवर्ड। दूसरा जो स्पीच होता है यानी कि जो भाषण होता है वो भी डिलीवर्ड किया जाता है। तो भाषण यानी कि स्पीच डिलीवर करने का मतलब क्या हुआ कि आप अपनी बातों को किसी के पास तक पहुंचा रहे हैं बोल करके, लिखित रूप में नहीं। लिखित रूप में तो फिर वो एप्लीकेशन हो गया, लेटर्स वगैरह, लेकिन डिलीवर जो है जैसे स्पीच डिलीवर करना यानी कि हम जब बोलते हैं स्पीच तो हम ऑडियंस तक अपनी बातों को पहुंचाते हैं, ठीक है, ये बात है। तो यहाँ पर ये मतलब निकलेगा डिलीवर का। ऑप्शन है विड्रॉ, विड्रॉ, रिप्लेस, डिपॉजिटेड या फिर रीलोकेट। रीलोकेट तो नहीं होगा, लोकेट करना यानी कि उसका स्थिति क्या वो कहाँ पर है, लोकेशन उसका पता करना, रीलोकेट यानी कि फिर से। और डिपॉजिट, डिपॉजिट होता है बेसिकली हिंदी में बात करूँ तो जमा करना। जैसे मान लो हम पैसे जमा करते हैं बैंक में, तो हम अपने पैसे अब बैंक को सुपुर्द ही करते हैं, उसको डिलीवर कर देते हैं, उसको दे देते हैं कि लो भाई अब ये पैसे आप संभालो। तो एक तरफ से आप देखोगे डिपॉजिटेड इसका सिनोनिम हो जाएगा, रिप्लेस्ड और विड्रॉ तो होगा नहीं। विड्रॉ तो विड्रॉ का सेकंड फॉर्म है, इसका मतलब निकासी करना, पैसे निकालना या कुछ भी जो हमने किसी को दे रखा हो उसे वापस ले लेना। और रिप्लेस का करने का मतलब क्या है कि उसको चेंज कर देना। तो डिपॉजिटेड जो है वो डिलीवर्ड का सिनोनिम हो जाएगा, ठीक है, डिपॉजिट यानी कि जमा करना या किसी को दे देना। अगला है committed. UNESCO is committed to protecting individual privacy and securing the personal information made available to us when you visit unesco.org as well as UNESCO pages on other sites. देखो कमिटेड का मतलब क्या होता है। एक तो आपने जैसे सलमान खान की किसी मूवी में सुनी होगी कि मैंने एक बार कमिटमेंट कर दिया तो फिर मैं अपने आप की भी नहीं सुनता। तो यहाँ पर कमिटेड का मतलब होता है एक तो कि कमिटमेंट करना, ठीक है, कि बिल्कुल ठान लेना कि हाँ ठीक है अब मुझे ये करना है, ठीक है। एक कमिटेड का मतलब होता है कि किसी के प्रति डिवोटेड रहना, ठीक है। जैसे मान लो यूनेस्को ने ये कमिट कर दिया कि हाँ भाई हम हर एक इंडिविजुअल की जो प्राइवेसी है उसको सिक्योर करके रखेंगे, तो अब ये उसकी जिम्मेदारी बन गई या फिर वो इसके प्रति जवाबदेही ले रहा है कि हाँ भाई अब मेरा काम है कि हम सबकी प्राइवेसी को सिक्योर करके रखेंगे। तो किसी के प्रति जवाबदेही लेना, किसी के कार्य को करना, वो होता है डिवोटेड, डिवोटेड टू समवन। जैसे जो भगवान हनुमान जी थे वो भगवान श्री राम को डिवोटेड थे, इस तरह से आप समझ सकते हो। डिसलॉयल क्या होता है, लॉयल का अपोजिट हो गया। लॉयल का मतलब वफादार होना किसी के प्रति और डिसलॉयल का मतलब उसके प्रति वफादार नहीं होना, बेवफा आप साधारण साधारण शब्दों में बोल सकते हो, ठीक है। वफा का उल्टा, ठीक है, लॉयल्टी यानी वफादारी, डिसलॉयल्टी उसका उल्टा हो गया। अनफेथफुल भी वही है, डिसलॉयल ही है अनफेथफुल। और इनकॉन्स्टेंट, कांस्टेंट क्या होता है, कांस्टेंट का मतलब जो एक वैल्यू पे स्थिर रहे, रुका रहे या फिर अचर रहे, और इनकॉन्स्टेंट का मतलब अस्थिर, जो चेंज होता रहे, वेरिएबल बोल सकते हो आप। ऑफुल, ऑफुल क्या होता है, ऑफुल का मतलब होता है डरावना या फिर भयानक या फिर बिल्कुल खराब दिखने वाला कोई भी चीज़ हो सकता है ऑफुल। अगर खराब स्मेल है तो उसको भी ऑफुल आप बोल सकते हो। इनऑफेंसिव ऑप्शन है, टेरिबल है, एक्सेप्टेबल है, डिलाइटफुल है। इनऑफेंसिव, ऑफेंसेस तो आप समझते हो, ऑफेंसेस यानी कि क्राइम, इन ऑफेंसिव जो है ये उसका अपोजिट है, ठीक है। यानी कि आप ये कह सकते हो अनडाउटफुल या जिस पर डाउट नहीं किया जा सके उसको हम इनऑफेंसिव बोल सकते हैं, ठीक है।
टेरिबल क्या होता है? टेरिबल डरावना होता है, टेरिबल, ठीक है, टेरर से आया टेरिबल, ठीक है। तो टेरिबल का मतलब डरावना, भयानक, तो ये सिनोनिम है आपका और आंसर भी यही है। एक्सेप्टेबल जिसको एक्सेप्ट कर सकते हो, डिलाइटफुल, डिलाइटफुल तो हो गया बिल्कुल प्रसन्नता देने वाला, ठीक है, यानी कि आप जॉयफुल बोल सकते हो, आनंद देने वाला, प्लीजेंट बोल सकते हो, ठीक है, और ऑफुल को आप अनप्लीजेंट बोल सकते हो, ठीक है। तो बेसिकली ऑफुल का ये अपोजिट हो गया, सिनोनिम हो गया, ठीक है, डिलाइटफुल सिनोनिम बोल रहा हूँ, सॉरी एंटोनिम हो गया। इनऑफेंसिव तो बिल्कुल अलग चीज हो गया जो ऑफेंस से रिलेटेड नहीं हो। टेरिबल डरावना इसका सिनोनिम हो गया। एक्सेप्टेबल यानी कि जिसे एक्सेप्ट किया जा सकता है, स्वीकार्य, योग्य, ठीक है। तो इस वीडियो में मुझे लगता है कि इतने ही क्वेश्चन हैं, दस सिनोनिम पूछे गए थे और दस मैंने कवर कर दिया है। अब आप सोचोगे कि इतना छोटा वीडियो क्यों, क्योंकि छोटे में एनर्जी बनी रहती है और हम बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर पाते हैं। अब मान लो मैं दो घंटे की वीडियो बनाने लग जाऊं तो पता चला कि शुरू के आधे घंटे मैंने बहुत अच्छे से आपको सब कुछ बताया, लेकिन उसके बाद धीरे धीरे एनर्जी डाउन होते चला गया, तो फिर मज़ा नहीं आता है। इसीलिए मैंने सोचा कि शॉर्ट वीडियो बनाओ। शॉर्ट का मतलब कैसे है, शॉर्ट्स जो आप देखते हो रील्स टाइप के वैसे थोड़ी हैं, ठीक है। कम से कम एक एग्जाम को मैंने कवर कर दिया है इसमें सिलेक्शन पोस्ट फेज 11 में, चाहे आप टेंथ लेवल की बात करो या ट्वेल्थ लेवल की बात करो या फिर ग्रेजुएट लेवल की बात करो, तीनों ही लेवल के क्वेश्चंस इसमें मैंने इंक्लूड किए हैं। और इसके बाद एंटोनिम की वीडियो आएगी जिसमें करीब करीब आपको 20 एंटोनिम देखने को मिलेंगे, तो इसके डबल लेंथ की वीडियो होगी। Thank you for watching the video. I hope कि आप वीडियो को देखे होंगे और वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। और ऐसे और भी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल NK MATHS को ज़रूर से सपोर्ट करें। सब्सक्राइब कर रखे हैं तो आप अपने फ़ायदे के लिए किए होंगे, लेकिन आई होप कि आप हमें भी सपोर्ट कीजिएगा। Thank you.